हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Pharmacy India पर। आप किसी भी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो GPAT है, नाइपर है, ड्रग इंस्पेक्टर है या कोई हमारा गवर्नमेंट फार्मासिस्ट का एग्जाम है, इवन आप अगर डी फार्मा सेकेंड ईयर में है तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि Pharmacy India लेकर के आया है 90 बेस्ट फार्माकोलॉजी Mnemonics की सीरीज, जिसके तहत आपके तीन पार्ट होंगे और आज हमारा पार्ट टू होने वाला है, जिसके अंदर हम आगे के और 30 फार्माकोलॉजी Mnemonics के बारे में बात करेंगे। पार्ट वन हमारा हो गया है 90 बेस्ट फार्माकोलॉजी Mnemonics का, आज हमारा पार्ट टू होने वाला है। आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ आप हमें फॉलो कर सकते हैं व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल्स के थ्रू, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनके माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पार्ट टू बेस्ट 90 फार्माकोलॉजी Mnemonics का, जिसमें सबसे पहला आता है हमारा अस्थमा ट्रीटमेंट या फिर क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीजेस, जिसे आप सीओपीडी के नाम से जानते हैं। सबसे पहले तो अब हमें यह पता होना चाहिए कि एक्चुअल में अस्थमा क्या होता है। अस्थमा एक ऐसी कंडीशन है जहां पर हमारे जो एयरवेज होते हैं वो हमारे क्या हो जाते हैं, वो स्वेल हो जाते हैं, सूल जाते हैं, सूज जाते हैं या फिर इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम सांस ठीक से नहीं ले पाते और वहां पर एक्स्ट्रा म्यूकस भी जमने लगता है, तो उस कंडीशन को अस्थमा कहते हैं। अब इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो रहेगी अस्थमा, मतलब ए से हमारा बनेगा एड्रेनर्जिक ड्रग्स, यानी कि बीटा टू ब्लॉकर्स यूज कर सकते हैं। एस से बनेगा स्टेरॉइड्स, जैसे फ्लूटिकेसोन होता है और बुडेसोनाइड होता है। इसी तरीके से टी से बनता है थियोफाइलिन, एच से बनता है हाइड्रेशन, एम से बनता है मास्क और ए से बनता है एंटीकोलिनर्जिक, जैसे टायोट्रोपियम और इप्राट्रोपियम, ये ड्रग्स यूज किए जा सकते हैं। तो ये है हमारा अस्थमा का ट्रीटमेंट। नेक्स्ट फार्माकोलॉजिकल मेनोमिक जो आता है वो है हमारा मेटफॉर्मिन मेनोमिक्स। अब मेटफॉर्मिन को कैसे याद रखेंगे, इसके लिए सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि मेटफॉर्मिन ये हमारा एक ऐसा ड्रग होता है जो हाई ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। हाई ब्लड शुगर लेवल, जब हमारा शुगर लेवल बढ़ जाता है, टाइप टू डायबिटीज की वजह से होता है, तो उस कंडीशन में मेटफॉर्मिन दिया जाता है। अब इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है वॉमिट बैग, मतलब वी से बनता है हमारा विटामिन बी ट्वेल्व, जिसकी वजह से हमारी ये डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। ओ से बनता है ओवरीज, जो कि आपके पीसीओएस को ट्रीट करने के लिए यूज होता है। उसके बाद एम का बात करते हैं तो मेटालिक टेस्ट, आई से आ जाता है हमारा आईवी कॉन्ट्रास्ट, टी से आता है टाइप टू डायबिटीज, बी से आता है बिगुआनाइड, और ए की बात करें तो एसिडोसिस, और जी से जीआई अपसेट, यानी कि जो हमारा गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है वो हमारा अपसेट हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं हम class third anti arrhythmic drugs. Anti arrhythmic drugs का मतलब कि वो ड्रग्स जो हमारे बेसिकली जब एबनॉर्मल हार्ट बीट होता है उसको कंट्रोल करने के लिए यूज होते हैं। तो इसको याद करेंगे आप ट्रिक से, जो कि है बिंदास। अब बिंदास में बी से बनता है हमारा ब्राटिलियम, I N से बन जाता है इबुटिलाइड, डी से बनता है डोफिटिलाइड, ए से बनता है एमियोडेरॉन और एस से बनता है सोटालॉल। तो इस तरीके से आप class third anti arrhythmic drugs याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है एडवर्स इफेक्ट्स ऑफ एमियोडेरॉन। अब जो ये हमारा बेसिकली एमियोडेरॉन ड्रग होता है, अब इसके हमें साइड इफेक्ट्स यानी कि दुष्प्रभावों को याद रखना है। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए एमियोडेरॉन होता क्या है। हमारे पार्ट वन में भी एमियोडेरॉन ड्रग आया था। एमियोडेरॉन ड्रग हम किस लिए यूज करते हैं? जो एक life threatening abnormal heart beats हो जाती हैं हमारी या हार्ट रिदम हो जाता है, जिसको आप वेंट्रिकुलर अरिथमिया के नाम से जानते हैं, उसी के ट्रीटमेंट में एमियोडेरॉन यूज किया जाता है। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक रहेगा वो है the periphery of my lung, liver and cornea is photosensitive. अब जो पेरिफेरी है मेरे लंग, लीवर और कॉर्निया की, वो काफी फोटोसेंसिटिव है। तो यहां पर द से बनेगा थायराइड, जिसमें हाइपो और हाइपर थायराइडिज्म यानी कि दोनों टाइप के थायराइड्स आ जाते हैं। पेरिफेरी से बनेगा पेरिफेरल न्यूरोपैथी, माई से बनेगा मायोकार्डियल डिप्रेशन, लंग से बनेगा लंग फिब्रोसिस, लीवर से बनेगा आपका लीवर टॉक्सिसिटी जिसके अंदर सेरोसिस भी इंक्लूडेड है। साथ ही साथ कॉर्निया से बनता है आपका कॉर्नियल माइक्रो डिपॉजिट, ठीक है। और लास्ट में आता है फोटोसेंसिटिव, मतलब कि फोटोसेंसिटिविटी। तो इस तरीके से आप एमियोडेरॉन ड्रग के साइड इफेक्ट्स को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा uses of carbonic anhydrase inhibitors. अब जो ये कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स हैं, इनके यूजेस को हमें याद रखना है, यानी कि ये इस्तेमाल किस लिए किए जाते हैं। अब अगर मैं बात करूं जो कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स होते हैं, ये कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस के ट्रीटमेंट में या उनके मैनेजमेंट में यूज की जाती हैं, जैसे ग्लूकोमा होता है, ठीक है, साथ ही साथ इडियोपैथिक इंटरक्रेनियल हाइपरटेंशन एटसेट्रा, तो वहां पर हम इन्हें यूज करते हैं। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है गेम। तो जी से ग्लूकोमा यानी कि एंगल क्लोजर, ए से बनता है एल्काइलाइजेशन ऑफ यूरिन, एम से बनता है माउंटेन सिकनेस और ई से बनता है एपिलेप्सी। तो गेम यानी कि खेल, इस तरीके से आप इसको कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स के यूजेस को याद रख सकते हैं मेनोमिक से। नेक्स्ट आता है आपका इंडिकेशंस ऑफ सोमैटोस्टैटिन। अब जो ये सोमैटोस्टैटिन है इसके इंडिकेशंस क्या-क्या होते हैं, जो हमारे बेसिकली पैनक्रियाटिक हार्मोन्स होते हैं, तो जो ये सोमैटोस्टैटिन है ये उसी के रिलीज को रोकता है, प्रिवेंशन का काम करता है, ठीक है। अब इसको याद कैसे रखेंगे, सोमैटोस्टैटिन से ही आपको इसके ट्रिक याद रखनी है। ड्रग का नाम है सोमैटोस्टैटिन, तो आपको क्या याद रखना है, सोमैटोस।
सोमेटोस, यहाँ पे आगे का टैटन नहीं आएगा, सिर्फ सोमेटोस, जहां पर एस से बनता है सेक्रेटरी डायरिया, ओ से बनता है इसोफेगियल वेरिसेस, ठीक है, एम से बनता है मैलिग्नेंसिस, जिसके अंदर आपके आइलेट सेल ट्यूमर्स भी आ जाते हैं, ए से बनता है एक्रोमेगली, टी से बनता है टीएसएच यानी कि जो कि आपके एडेनोमा को सिक्रेट करते हैं, ओ से बनता है ओवरडोजेस हो जाती है जब हम पर्टिकुलर इस ड्रग की ओवरडोजेस कर लेते हैं, और लास्ट एस से बनता है हमारा सल्फोनिल यूरियाज। तो इस तरीके से आप सोमेटोस्टेटिन के इंडिकेशंस को लर्न कर सकते हैं इस ट्रिक के साथ। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा uses of dopamine agonist, for example bromocriptine, ठीक है। अब जो डोपामीन एगोनिस्ट हैं उनके यूजेस के बारे में हमें याद रखना है, ठीक है, क्या याद करना है इनके यूजेस को। तो ट्रिक रहेगी हमारी डोपामीन, ठीक है, डोपामीन एगोनिस्ट को ही याद करना है कि उसके यूजेस क्या होते हैं, और ट्रिक ही आपकी डोपामीन है, जहां पर डी से बनता है डायबिटीज मेलाइटस टाइप टू, जिसके अंदर आप ब्रोमोक्रिप्टिन यूज करते हैं। ओ की बात करें तो ओवर सिक्रीशन जब होता है प्रोलैक्टिन का, ठीक है। पी की बात करें तो पार्किंसोनिज्म कंडीशन में यूज कर सकते हैं, ए से एक्रोमेगली में यूज कर सकते हैं, और लास्ट में आता है माइन यानी कि मीन, तो यहाँ पे मिल्क सिक्रीशन एम से बना, आई से बना इनहिबिशन जहां पर सप्रेशन होता है लैक्टेशन का। तो इस तरीके से आप डोपामीन एगोनिस्ट के यूजेस को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है अब शॉर्ट एक्टिंग बेंजोडाइजेपिन्स are. अब शॉर्ट एक्टिंग बेंजोडाइजेपिन के बारे में आपको याद रखना है। होता क्या है, जो मेनली हमारी बेंजोडाइजेपिन होती है, ये दो कंडीशंस में मेनली यूज की जाती है, इंसोम्निया और एंजाइटी। इंसोम्निया मतलब जहां पर हम ठीक से सो नहीं पाते हैं, नींद में हमें प्रॉब्लम होती है, ठीक है, एंजाइटी। तो इन दो कंडीशन में बेंजोडाइजेपिन ड्रग्स को यूज किया जाता है। ट्रिक जो याद रखनी है आपको इस बेंजोडाइजेपिन के लिए, शॉर्ट एक्टिंग बेंजोडाइजेपिन के लिए, वो है आपका टॉल। तो टी से बनेगा ट्राइजोलाम या फिर टामेजापाम, ओ से बनेगा ऑक्साजेपाम, एल से बनेगा लोराजेपाम और ई से बनेगा आपका एस्टाजोलाम। तो इस तरीके से आप इस ट्रिक को याद करके शॉर्ट एक्टिंग बेंजोडाइजेपिन्स को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है ऑल अबाउट रामेल्टियन। अब जो एक रामेल्टियन ड्रग है इसको कैसे याद रखेंगे, तो सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि जो रामेल्टियन ड्रग होता है बेसिकली वो होता किस लिए है। तो जो एक कंडीशन है हमारी इंसोम्निया, ठीक है, जहां पर हमें डिफिकल्टी होती है सोने में, ट्रबल इन स्लीपिंग, तो उस कंडीशन के ट्रीटमेंट में रामेल्टियन ड्रग का यूज करते हैं। इसको याद करने के लिए ही जो ट्रिक है रेमेल्टियन, वो रेमेल्टियन ही है, जहां पर आर से बनेगा रिसेप्टर, ए से बनेगा एगोनिस्ट और मेल्टियन जो है उससे बनेगा मेलाटोनिन। तो इस तरीके से आप रेमेल्टियन ड्रग को याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट कंडीशन आता है फिनाटॉइन यानी कि फीटल हाइडेंटॉइन सिंड्रोम। अब इसमें आगे बढ़ने से पहले, इसकी ट्रिक को याद करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम है ये एक्चुअल में कौन सी कंडीशन होती है। अब जो ये फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम है एक ऐसा कंडीशन है जिसमें बेसिकली जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है उस टाइम पर एंटी सीजर ड्रग यूज किया जाता है जैसे फिनाटॉइन, तो उसकी वजह से बर्थ डिफेक्ट्स हो जाते हैं, कुछ मेंटल और फिजिकल डिफेक्ट्स, तो उन्हीं को हम फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम कहते हैं। इसको याद करने के लिए ट्रिक है आपका पीसीएम, यानी कि पी से बनेगा आपका हाइपोप्लास्टिक फैलेंजेस, सी से बनेगा क्लेफ्ट लिप और पैलेट, और एम से बनता है हमारा माइक्रोसेफेली। तो इस तरीके से आप फिनाटॉइन यानी कि फीटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है अब ऑल अबाउट विगाबेट्रिन। अब जो ये विगाबेट्रिन ड्रग है इसको कैसे याद करेंगे, इसके लिए क्या ट्रिक रहेगा याद करने के लिए, वो आपसे अब यहां पर पूछा जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है हमारा कि विगाबेट्रिन के बारे में कुछ भी क्वेश्चन पूछ लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि हम इसको यूज किस लिए करते हैं। तो जो हमारे पार्शियल सीजर्स आते हैं एडल्ट्स में, ठीक है, एडल्ट्स में पार्शियल सीजर्स जो हल्के फुल्के जो दौरे होते हैं, ठीक है, और अगर हम बच्चों की बात करें तो यहां पर इन्फेंटाइल स्पास्म हो जाते हैं, ऐंठनपन हो जाता है। ठीक है, तो ये बेसिकली विगाबेट्रिन उन कंडीशन में ही यूज की जाती है। तो अब इसको याद रखेंगे विगाबेट्रिन से ही, जहां पर वी से बनेगा हमारा विजुअल यानी कि जो एक देखने में दिक्कत होगी, गाबा से बनेगा हमारा बेसिकली गाबा, टीआर से बनेगा हमारा ट्रांसमिनेज और आईएन से बनेगा हमारा इनहिबिटर्स। तो इस तरीके से आप विगाबेट्रिन ड्रग के बारे में याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है अब यूजेस ऑफ एंटी डिप्रेसेंट। जो हमारे को बेसिकली डिप्रेशन होता है उस कंडीशन को ठीक करने के लिए उसके ट्रीटमेंट में या फिर उसके मैनेजमेंट में जो ड्रग यूज की जाती है वो एंटी डिप्रेसेंट एजेंट्स कहलाते हैं। तो ट्रिक जो आपको याद रखनी है वो है आपके लिए डिप्रेशन, जहां पर डी से बनेगा हमारा डिप्रेशन उसी में इनको यूज करते हैं। ई है हमारा बेसिकली एन्यूरेसिस जिसके अंदर इमिप्रामीन ड्रग यूज किया जाता है। पी से, पी से बनता है फोबिया, आर से बनेगा रिकरेंट पैनिक अटैक्स, जहां पर बेसिकली पैनिक अटैक्स आते हैं वहां पर। ई से ईटिंग डिसऑर्डर्स, जब बेसिकली किसी को खाने में कठिनाइयां होती हैं तब इस ड्रग को यूज करते हैं, ठीक है, एंटी डिप्रेसेंट को, जैसे बुलिमिया यूज किया जाता है। एस की बात करें तो स्मोकिंग सेसेशन, ठीक है, जिसके अंदर बुप्रोपियन ड्रग यूज किया जाता है। एस से आता है हमारा स्ट्रेस डिसऑर्डर, मतलब कि पोस्ट ट्रॉमेटिक जो बेसिकली होता है तब यूज करते हैं। आई की बात करें तो इंपल्स डिसऑर्डर जैसे क्लैप्टोमेनिया, ठीक है। ओ से बनता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर और लास्ट में जो एन आता है वो है न्यूरोपैथिक पेन। तो इन कंडीशंस में हम एंटी डिप्रेसेंट एजेंट्स को यूज करते हैं।
नेक्स्ट आता है अब लिथियम के बारे में हमें याद रखना है, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है आपका लिथियम। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम लिथियम किस लिए यूज करते हैं? ये हमारी कुछ मेंटल इलनेस, जो दिमागी संबंधित दिक्कतें होती हैं, उनके ट्रीटमेंट में इसको यूज किया जाता है, जैसे बायपोलर डिसऑर्डर होते हैं, है ना। तो अब इसको याद करने के लिए ट्रिक मैंने बताया आपको लिथियम, तो एल से बनेगा हमारा ल्यूकोसाइट्स, आई से बनेगा इंक्रीज जब बढ़ जाता है, टी से बनेगा ट्रेमर्स और एच से बनेगा हाइपोथायरॉयडिज्म, जहां पर थायराइड ग्लैंड इतने कम अमाउंट में सिक्रेट होता है, ठीक है। आई से बनेगा हमारा इंक्रीज, you से बनता है यूरिन, और एम की बात करें तो यहां पर आपको जो है बेसिकली याद रखना है एम से मदर, तो इन बेसिकली लिथियम को मदर्स को अवॉइड करना है, ठीक है, should be avoided in expectant mothers, ठीक है। मतलब कि जो अगर बेसिकली कंसीव कर रही हैं फीमेल्स कर चुकी हैं तो उनको इस ड्रग को अवॉइड करना होगा। नेक्स्ट आता है अब आपका लोकल एनेस्थेटिक कॉजेज मेथेमोग्लोबिनेमिया। अब मेथेमोग्लोबिनेमिया जो होता है एक ऐसी कंडीशन जहां पर बेसिकली प्रॉपर अमाउंट में, सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाती है हमारी बॉडी के हर एक टिश्यूज को। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है बीपीएल, जहां पर बी से बनेगा बेंजोकेन, पी से बनेगा प्रिलोकेन, ठीक है, और एल से बनता है हमारा लिग्नोकेन, जो कि सब हैं आपके लोकल एनेस्थेटिक एजेंट्स। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है अब हमारा drugs useful for day care surgery. अब जो डे केयर सर्जरी है उसमें कौन-कौन से ड्रग्स यूजफुल हैं, मददगार हैं, उसको याद करने के लिए ट्रिक रहेगा डॉक्टर मनमोहन सिंह भी हमारे प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, है ना। तो डॉक्टर से बनेगा आपका डेसफ्लुरेन और मनमोहन से बनेगा आपका मिडाजोलम, जो कि आपका बेंजोडाइजेपिन ड्रग होता है। सिंह से बनेगा सीवोफ्लुरेन, आईएस से बनेगा आइसोफ्लुरेन, ए से बनेगा आपका एल्फेंटानिल, और अगर प्राइम की बात करें तो यहां से बनता है प्रोपोफॉल, और लास्ट में आता है मिनिस्टर यानी कि मिवाक्यूरिम, जो कि आपका एक मसल रिलैक्सेंट होता है। तो इस तरीके से आप जो आपके ड्रग्स यूजफुल हैं डे केयर सर्जरी के लिए उनको इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं अब ड्रग्स कॉजिंग हाइपरकैलेमिया। अब एक ऐसी कंडीशन जहां पर बेसिकली जो पोटेशियम लेवल होता है वो इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है। तो इसको याद करने के लिए ट्रिक रहेगी संतोष देवी का पोटेशियम हाई है। क्या है? संतोष देवी का पोटेशियम हाई है। तो यहां पर एस से बनता है स्पायरोनोलैक्टोन, ए से बनता है एम्फोटेरिसिन बी, ठीक है, एन से बनता है Non steroidal anti inflammatory drugs यानी कि एनएसएड्स, टी से बनेगा टॉलब्यूटामाइड, ओ से बनेगा अदर्स जैसे बीटा ब्लॉकर्स होते हैं, एस से बनेगा सल्फोनामाइड्स और एच से बनेगा हेपेरिन। वहीं पर देवी से बनता है आपका डी से डिजॉक्सिन और सी से बनेगा यानी कि का में सी से बनेगा कैप्टोप्रिल और ए से बनेगा एमिलोराइड। तो ये वो ड्रग्स हैं जिनकी वजह से पोटेशियम लेवल बॉडी के अंदर हाई हो जाता है, बढ़ जाता है। नेक्स्ट आता है ड्रग्स कॉजिंग हाइपोकैलेमिया। अब यहां पर पोटेशियम लेवल हमारा बॉडी के अंदर घट जाता है, तो इसको याद रखेंगे बैड फिट से। किससे? बैड फिट से। कैसे? बी से बनेगा नॉन एगोनिस्ट, ए से बनेगा एम्फोटेरिसिन, डी से बनेगा डेजॉक्सिन, एफ से बनेगा फ्यूरोसिमाइड, फ्रॉस्कारनेट, ये दो ड्रग्स हो सकती हैं, आई से इंसुलिन और टी से थायाजाइड। तो ये वो ड्रग्स हैं जिनकी वजह से बॉडी के अंदर पोटेशियम लेवल हमारा कम होने लगता है। आगे चलते हैं, अब बात आती है ड्रग्स मेटाबोलाइज्ड बाय मिथाइलेशन। अब मिथाइलेशन के द्वारा जो ड्रग्स मेटाबोलाइज्ड होती हैं उनको आपको याद रखना है। मिथाइलेशन एक ऐसा केमिकल रिएक्शन होता है हमारा बॉडी में जहां पर जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो आपके एक मिथाइल ग्रुप्स जो होते हैं वो ऐड होना स्टार्ट हो जाते हैं आपके पर्टिकुलर डीएनए में, प्रोटीन्स में या जो दूसरे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें। उसी केमिकल रिएक्शन को मिथाइलेशन कहा गया है। तो इसको याद रखना है, Sindhi has a new motor, Sindhi के पास एक नया मोटर आ गया। सिंधी से याद रखना है कैप्टोप्रिल, हैज से याद रखना है हिस्टामिन, ए से याद रखना है एड्रेनालिन, न्यू से याद रखना है निकोटिनिक एसिड और मोटर से याद रखना है मिथाइल डोपा। तो आप इस कंडीशन में इसको, इस ट्रिक या मेनोमिक से आप मिथाइलेशन जो होता है बेसिकली कुछ पर्टिकुलर ड्रग्स के द्वारा जो मेटाबोलाइज्ड हो जाती हैं उसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं अब हेपेरिन पे, ठीक है। हेपेरिन, इसको याद करने की ट्रिक आपकी हेपेरिन ही रहने वाली है। हेपेरिन जो ड्रग होता है उसको हम यूज करते हैं जैसे ब्लड वेसल हुआ या हमारी कुछ लंग कंडीशंस होती हैं तो उनके ट्रीटमेंट में हम इसको यूज करते हैं, ठीक है। अब कंट्रोल करने के लिए या उस पर्टिकुलर ट्रीटमेंट के लिए, तो हेपेरिन के लिए ट्रिक बताया मैंने आपको हेपेरिन, जहां पर एच से बनता है हमारा हाइपर सेंसिटिविटी एंड हाइपरकैलेमिया, मतलब कि आपका जो पोटेशियम लेवल है वो बढ़ने लगेगा, ठीक है। ई से बनता है एक्सेसिव ब्लीडिंग, पी से बनेगा प्रोलॉन्ग यानी कि काफी लंबे समय से, ए से बनता है एलोपीकिया, आर से बनेगा जहां पर प्लेटलेट लेवल जो है, प्लेटलेट जो होती हैं वो कम होने लगती हैं और इवन बोन मास भी, जैसे थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, ऑस्टियोपोरोसिस होता है। वहीं पर आई से बनता है इंट्रावेनस रूट और एन से बनेगा जो एंटागोनाइज हो जाते हैं आपके प्रोटामिन सल्फेट से। तो ये आपका हेपेरिन के लिए ट्रिक है जिससे आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं अब हाइपरग्लाइसेमिक ड्रग। जब हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड शुगर लेवल है वो बढ़ जाता है, यानी कि इंक्रीज हो जाता है, उस कंडीशन में जो एजेंट्स जो ड्रग यूज करते हैं वो हमारी हाइपरग्लाइसेमिक ड्रग्स होती है। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक रहेगा वो है do not feed high glucose to child. छोटे बच्चों को हाई ग्लूकोज फीड नहीं करना चाहिए क्योंकि उसकी वजह से बीपी हाइपरग्लाइसेमिया हो सकता है। तो अब इसको याद करने का ट्रिक मैंने आपको बताया। तो अब एन से बनेगा आपका नायासिन, ओ से बनेगा ओसीपी, टी से बनता है हमारा थायाजाइड्स, एफ से बनता है हमारा फ्यूरोसेमाइड, जहां पर ई की बात करें तो एथाक्रेनिक एसिड, नेक्स्ट ई से बनेगा हमारा एस्केलेट, वहीं पर डी से बनता है डिजॉक्साइड, और अगर मैं बात करूं एच आई हाई की तो आपका यहां पर जो प्रोटेसिस इनहिबिटर होता है वो एच I we proteases inhibitor होता है यहां पर। वहीं पर जीएच से बनता है आपका ग्रोथ हार्मोन, ठीक है, जीएच से ग्रोथ हार्मोन, ग्लूको से बनेगा ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, और साथ ही साथ अगर सीएच की बात करें तो आपका यहां पर बनता है क्लॉन हेलिडॉन, ठीक है। और लास्ट में क्या बचता है अब आपका एएसपीपी, तो एएस से आपका एस्पार्जिनेज, पी से बनेगा आपका पेंटामिडीन, और नेक्स्ट पी से जो लास्ट पी है उससे बनता है फिनाटोइन। तो ये बेसिकली आपकी हाइपरग्लाइसेमिक ड्रग्स हैं जिनको आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, अब बात करेंगे हम ऑर्फन ड्रग्स के बारे में। तो ऑर्फन ड्रग्स को के सबसे पहले तो अब हमें यह पता होना चाहिए कि एक्चुअल में ऑर्फन ड्रग्स होती क्या है। अब ये वो ड्रग्स हैं जिनको डेवलप किया गया है कुछ पर्टिकुलर रेयर डिजीज या ऑर्फन डिजीज को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। उसको याद करेंगे कैसे, ट्रिक है आपका दिल आरएसएस का फैन है, तो यह मतलब कि आपको ये ध्यान रखना है कि देखो आरएसएस फैन, ठीक है, तो यानी कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, ठीक है। अब कैसे याद रखेंगे, डी से बनेगा आपका डिजॉक्सिन, आर से बनता है रिफाम्ब्यूटिन, एस से बनेगा सक्सिमर, और नेक्स्ट एफ एस से बनेगा आपका सोमैट्रोपिन, ठीक है। वहीं पर अगर हम एफ की बात करें तो फॉर्मेपिजल बनता है, और ए से बनता है आपका एनक्रॉड, नेक्स्ट ए से बनेगा आपका एम्फोटेरिसिन बी, और जो लास्ट में एन बचा आपका उससे बनता है नाइट्रेट यानी कि सोडियम, ठीक है। तो अब इसको ऑर्फन ड्रग्स को आप इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है हेपेटिक नेक्रोसिस, मतलब कि वो ड्रग्स जिनकी वजह से आपको आगे जाकर के एक मैसिव नेक्रोसिस हो सकता है। अब जो हेपेटिक नेक्रोसिस होता है, जब हमारे किसी पर्टिकुलर ड्रग से टॉक्सिसिटी होने लगती है तब ये कंडीशन आती है, ठीक है। तो अब इसको कैसे याद रखेंगे, वेरी एंग्री हेपोसाइटिस, ठीक है, हेप्टोसाइटिस। अब कैसे याद रखेंगे, इसके लिए ट्रिक है वेरी एंग्री हेपेटोसाइट्स, जहां पर वेरी से बनता है वेल्प्रोइक एसिड, एंग्री से बनेगा एसिटामिनोफेन और हेपेटो से बनेगा आपका हेलोथेन। तो इस तरीके से आप इस हेपेटिक नेक्रोसिस को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट कंडीशन आती है अब आपकी एड्रेनोसेप्टर्स, मतलब वैसोमोटर फंक्शन बताना है आपको अल्फा वर्सेस बीटा। इसके लिए ट्रिक रहेगी याद करने के लिए A B is equals to C D, यानी कि A B equals to C D, जहां पर अल्फा से बनता है आपका कॉन्स्ट्रिक्ट और बीटा से बनेगा डायलेट। तो इस तरीके से आप एड्रेनोसेप्टर्स को याद रख सकते हैं जहां पर अल्फा वर्सेस बीटा होगा। अब आगे चलते हैं, अब बात आती है बीटा ब्लॉकर्स जो कि आपके नॉन सेलेक्टिव होते हैं, ठीक है, नॉन सेलेक्टिव जैसे कार्वेडिलोल हुआ, लेबेटालॉल हुआ, एटसेट्रा। तो अब यहां पर ट्रिक रहेगी, Tim pinches his nasal problem. Tim ने अपनी जो है नेजल प्रॉब्लम को पिंच किया, ठीक है, क्योंकि उसकी एक रनी नोज थी, बहुत ज्यादा उसकी नाक बह रही थी। तो अब कैसे याद रखेंगे, टिम से बनेगा टिमोलॉल, पिन से बनेगा पिंडोलॉल, हिज से बनेगा आपका हिस्मोलॉल, वहीं पर एन से बनता है नडोलॉल और लास्ट में प्रो से बनता है प्रोप्रेनोलॉल, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं, बीटा ब्लॉकर जो कि नॉन सेलेक्टिव होते हैं। नेक्स्ट आते हैं अब नाइट्रिक ऑक्साइड डोनर्स पे। किस पर? Nitric oxide donors. अब जो नाइट्रिक ऑक्साइड डोनर्स होते हैं, अगर मैं बात करूं तो ये फार्माकोलॉजिकली, ठीक है, एक्टिव एजेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? फार्माकोलॉजिकली एक्टिव एजेंट्स होते हैं, चाहे आप इनको इन विवो में यूज कर लें या इन विट्रो में यूज कर लें, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे हाईली प्रोनाइट्रिक, हाईली प्रोनाइट्रिक, जहां पर हाईली से बनेगा हाइड्रोलाजीन, प्रो से बनेगा प्रोपोफॉल और नाइट्रिक से बनेगा आपका नेबिवोलॉल। तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका पोटेशियम इंक्रीजिंग एजेंट्स, मतलब कि अब आपको बताना ऐसी कौन-कौन से ड्रग्स हैं जिससे आपका पोटेशियम लेवल बढ़ सकता है। तो इसको याद रखेंगे ट्रिक से, पोटेशियम बैंक, जहां पर अब जो ये आपका के प्लस है तो इससे याद रखना है आपको पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स, बी से बनेगा बीटा ब्लॉकर्स, ए से बनेगा एस इनहिबिटर्स, एन से बनेगा non steroidal anti inflammatory drugs और के से बनेगा नेक्स्ट पोटेशियम सप्लीमेंट्स। तो इस तरीके से आप पोटेशियम इंक्रीजिंग एजेंट्स को याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है प्रोपाइल थायोयूरेसिल यानी कि पीटीयू मैकेनिज्म। अब इसका मैकेनिज्म कैसे याद रखेंगे प्रोपाइल थायोयूरेसिल का? अब प्रोपाइल थायोयूरेसिल उस कंडीशन में यूज किया जाता है जहां पर जो थायराइड ग्लैंड होता है वो एक्सेस अमाउंट में थायराइड को सिक्रीट करेगा, ठीक है। तो अब इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है it inhibits PTU. अब ये पीटीयू को इनहिबिट कर रहा है, जहां पर पी से बनता है पेरोक्सीडेज या फिर पेरिफेरल डाइआयोडाइनेशन, ठीक है, और टी से बनेगा टायरोसिन आयोडाइनेशन और लास्ट में यू है तो यूनियन, यानी कि यहां पर कपलिंग होगी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है आपका मॉर्फिन साइड इफेक्ट्स। अब मॉर्फिन के दुष्प्रभावों को कैसे याद रखेंगे, ठीक है।
अब ट्रिक रहेगी आपको इसको याद करने के लिए मॉर्फिन ही, जहां पर एम से बनेगा मायोसिस, ओ से बनेगा ऑर्थोस्टैटिक हाइपोटेंशन, ठीक है, आर से बनता है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, जहां पर हमें सांस लेने में कठिनाई होती है, पी से पेन सप्रेशन, एच आई से बनेगा हिस्टामिन रिलीज, ठीक है, या फिर हार्मोनल ऑल्ट्रेशंस, और जो आई है उससे इनफ्रीक्वेंसी, मतलब यूरिनरी रिटेंशन में आपको कॉन्स्टिपेशन होगा। एन से होता है नोसिया, जी मिचलाएगा, ई से होगा यूफोरिया और एस से होगा सेडेशन, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है अब आपका मॉर्फिन, जिनके इफेक्ट्स होते हैं आपके माइक्रो रिसेप्टर्स पे, तो इसको याद रखेंगे आप पियर से, किससे? पियर से, पियर है ना, पियर होती है ना, उससे आपको इसको याद रखना है। जहां पर पी से बनेगा फिजिकल डिपेंडेंस, कि आप जो है फिजिकल डिपेंडेंस बढ़ जाएगा, ई से होता है यूफोरिया, ए से बनेगा एनाल्जेसिया और आर से जो होगा वो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, जहां पर हमें जो है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होंगे। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आता है अब आपका benzodiazepine, once not metabolised by the liver, जो बेसिकली एक बार आपके लीवर से मेटाबोलाइज्ड नहीं होंगी और इनको आप सेफली यूज कर सकते हैं लीवर फेलियर में, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए ट्रिक रहेगा आउटसाइड the liver, यानी कि लीवर के बाहर। तो आउटसाइड से बनेगा ऑक्साजेपाम, द से बनेगा आपका टेमाजेपाम और लीवर से बनेगा आपका लोराजेपाम। तो आप इस ट्रिक से इसको याद रख सकते हैं आउटसाइड the liver benzodiazepines को, जो कि एक बार को आपकी लीवर के द्वारा मेटाबोलाइज नहीं होंगी, ठीक है। तो ये थे हमारे बेस्ट सुपर 90, ये थे हमारे बेस्ट 90 फार्माकोलॉजिकल Mnemonics का पार्ट 2, ठीक है। आप GPAT के GPAT exam की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं क्विक रिवीजन बैच में, ठीक है, जिसके अंदर आपकी लाइव क्लासेस होती हैं। आपका जो ये वैलिड रहेगा जब तक आपका एग्जाम नहीं होता है GPAT का, तब तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। इसको ज्वाइन करने के लिए, इसके अंदर जुड़ने के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसके माध्यम से आप इस बैच के अंदर एनरोल कर सकते हैं। I hope आपको इस पार्ट के अंदर सारे Mnemonics अच्छे लगे होंगे, आपको ट्रिक्स पता चली होंगी कि कैसे हम फार्माकोलॉजी को याद रख सकते हैं, जो कि हमारे फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल रहेंगे प्रिपरेशन करने के लिए, तैयारी करने के लिए। तो इसी तरीके से बने रहें Pharmacy India के साथ, और डरने की है क्या बात जब Pharmacy India है आपके साथ।